मोदी सरनेम विवाद में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को दो साल की सजा हो चुकी है। उसके बाद उनकी लोकसभा सदस्यता रद्द हो गई। ये कहानी तो आप पहले से ही जानते हैं। लोग कह रहे हैं कि राहुल के साथ खेला हो गया, लेकिन एक ऐसे सांसद है जिनके साथ कुछ ऐसा ही हुआ, लेकिन खेला नेक्स्ट लेवल का हो गया। ये सांसद हैं एनसीपी के मोहम्मद Faisal, लक्षद्वीप से सांसद हैं। जैसा राहुल का मोदी सरनेम मामला चल रहा था पिछले चार साल से, वैसे ही एनसीपी के सांसद पर हत्या के प्रयास का एक मामला चल रहा था और इस मामले में मोहम्मद Faisal को इसी साल सजा भी हुई। लक्षद्वीप की एक अदालत ने 11 जनवरी 2023 को मोहम्मद को 10 साल की सजा सुनाई। अब सजा हुई तो नियम के हिसाब से दो दिन बाद 13 जनवरी को ही लोकसभा सचिवालय ने एक अधिसूचना जारी की, उनकी सदस्यता रद्द कर दी। यानी कि अब वो सांसद नहीं रहे, क्योंकि लोक प्रतिनिधित्व नियम के हिसाब से अगर किसी व्यक्ति को दोषी ठहराया जाता है और उसे दो साल या ज्यादा की सजा मिलती है तो वो सदन के सदस्य बनने के योग्य नहीं रहता। रिहाई के छह साल तक वो अयोग्य बना रहता है। ऐसे ही राहुल गांधी के साथ हुआ। यह अलग बात है कि राहुल disqualification को चैलेंज करते हुए कोर्ट नहीं गए, लेकिन वहीं लक्षद्वीप के सांसद मोहम्मद Faisal स्थानीय अदालत के फैसले के खिलाफ केरल हाईकोर्ट पहुंच गए और वहां अपील दायर करी और 25 जनवरी को हाईकोर्ट ने उनकी सजा पर रोक लगा भी दी। अब 25 जनवरी से अब तक करीब दो महीने का वक्त हो चला है, लेकिन कोर्ट के स्टे के बाद भी मोहम्मद Faisal की सदस्यता बहाल नहीं की गई है। कई बार कहने के बावजूद भी लोकसभा सचिवालय ने मोहम्मद Faisal की नहीं सुनी और ना ही कोर्ट की। अब मोहम्मद Faisal ने सुप्रीम कोर्ट का रुख इख्तियार किया। मांग की है कि उनकी संसद सदस्यता को रद्द करने के लोकसभा सचिवालय के नोटिफिकेशन को वापस लिया जाए, क्योंकि उनकी सजा पर केरल हाईकोर्ट स्टे लगा चुका है। मोहम्मद Faisal ने कहा कि उनकी पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार और सुप्रिया सुले के साथ मैंने खुद लोकसभा सचिवालय को कोर्ट आदेश और निर्वाचन आयोग के हलफनामे की सूचना दी। उनके हवाले से मैंने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से मुलाकात की, अपनी संसद सदस्यता खत्म किए जाने के फैसले को रद्द करने की मांग की। उन्होंने कहा कि सेशंस कोर्ट के सजा सुनाने के बाद जितनी तेजी सदस्यता रद्द करने पर दिखाई दी थी, उतनी तेजी केरल हाईकोर्ट से मामले पर रोक लगाने के बाद नहीं दिखाई दे रही उन्हें उनकी बहाली को लेकर। Faisal ने कहा कि लोकसभा सचिवालय का फैसला मनमाना है, इससे मेरे संवैधानिक अधिकारों का हनन और कोर्ट के आदेश की अवमानना हो रही है, क्योंकि कोर्ट ऑर्डर के हवाले से बिजली की तेजी से मुझे अयोग्य ठहराते हुए लोकसभा अध्यक्ष और सचिवालय ने मेरी सदस्यता रद्द कर दी थी, लेकिन हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद उसे बहाल करने में सुस्ती दिखाई।
उसका कोई कारण भी नहीं बताया जा रहा। मेरी चिंता एक जनप्रतिनिधि यानी सांसद के कर्तव्य को लेकर है, जिसे लोकसभा सत्र ने भी नहीं निभाने दिया गया। इसी ऊहापोह में लोकसभा स्पीकर और सचिवालय ने दो महीने निकाल दिए हैं, लिहाजा मुझे सुप्रीम कोर्ट की शरण में आना पड़ा है। ये भी बता दें कि टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के मुताबिक कानून मंत्रालय लोकसभा में उनकी सदस्यता बहाल करने के लिए सिफारिश कर चुका है, लेकिन अभी तक बहाली नहीं हुई। खैर, अब इनका क्या होगा ये सुप्रीम कोर्ट तय करेगा। बाकी राहुल गांधी के मामले पर भी News Tak की नजर लगातार बनी हुई है। आपका इस पूरी रिपोर्ट पर क्या है कहना, कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं और देखते रहिए News Tak.